नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आठवीं कक्षा के इतिहास विषय के हम बहुत निर्णायक दौर की बात करने जा रहे हैं और आज हम विशेष करके आपको ईस्ट इंडिया कंपनी के बंगाल में प्रवेश का जो दौर है उससे हम अवगत कराएंगे। विद्यार्थियों, इस चैप्टर में हमें आगे चल कर के वैसे तो बक्सर की लड़ाई, इलाहाबाद की संधि और फिर लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि के बारे में भी पढ़ना है, लेकिन अभी हमारा ध्यान मूलतः पलासी की लड़ाई पर ही फोकस रहेगी। तो बंगाल में पलासी की लड़ाई का दौर कैसे एक निर्णायक दौर है और उसमें किस प्रकार से यूरोपीय शक्तियों का जीत हो गया, कैसे उनकी जीत हो गई, तो उस जीत में किनकी क्या भूमिका थी, कई बातों को समेटते हुए इस वीडियो के माध्यम से हम आपके समक्ष सही जानकारी उपलब्ध कराने का प्रयास करने जा रहे हैं। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि बंगाल में यदि हम लोग विदेशी शक्तियों या हम कहें कि यूरोपीय शक्तियों के प्रवेश की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमें हुगली का नाम लेना पड़ता है। तो इसी हुगली में सन 1536 में वास्को डी गामा को, जो कि एक पुर्तगाली था, उसको व्यापार करने की स्वीकृति मिल गई थी। तो ये स्वीकृति देने वाले कौन थे बच्चों? स्वीकृति देने वाले जो हैं वो आ, आपका मुगल शासक थे, है ना। उस समय के जो भी मुगल शासक थे उन लोगों ने पुर्तगालियों को स्वीकृति दी कि आप लोग हुगली क्षेत्र में अपना व्यापार कीजिए। तो आगे चल कर के बच्चों, कुछ दूसरी यूरोपीय शक्तियों ने भी बंगाल में अपने ठिकाने बनाए। तो उनका ठिकाना, किसका क्या ठिकाना था? पुर्तगालियों का ठिकाना था हुगली, डच लोगों का चुंचुड़ा, फ्रेंच लोगों का चंदन नगर और डेनिश लोगों का श्रीरामपुर। तो कहीं ना कहीं यह स्थान बच्चों आज भी देखने को आपको मिल जाएगा। आप बंगाल में यदि जाते हैं तो इनका अस्तित्व किसी न किसी रूप में आज भी है। तो अभी चलिए बच्चों, आप लोग पेज नंबर 16 पे फोकस कीजिए। तो पेज नंबर 16 पे हम लोग देखते हैं बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी। तो यहाँ हम लोग देखते हैं कि शाहजहां ने पुर्तगालियों से कुछ क्रोधित होकर उन्हें बंगाल से बाहर कर दिया तथा अंग्रेजों को बंगाल में सीमित क्षेत्र में व्यापार करने की इजाज़त प्रदान की। तो बच्चों, इसके पीछे का कारण ये था कि पुर्तगाली वहाँ दास व्यापार कर रहे थे और मनुष्यों की खरीद बिक्री करके उसको दूसरे देशों तक पहुँचाना ताकि वहाँ पे उनका काम अच्छी तरह से हो सके। तो इससे जो है मुग़ल बादशाह शाहजहां नाराज़ हो गए थे। यहाँ तक तो समझे बच्चों। आगे आप पेज नंबर सत्रह पे देखेंगे, वहाँ पे मूलतः हमने जानकारी देने का प्रयास किया है कि कैसे सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में कंपनी यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल के ही तीन गांव, जिसमें एक सूतानोटी और एक कलकत्ता कालीकाता और एक गोविंदपुर है, तो इन तीनों की ज़मींदारी उन लोगों ने बारह हज़ार रुपया भुगतान करके प्राप्त किया। और वहाँ पे बच्चों एक बहुत बड़ा किला बनाया है जिसको हम लोग फोर्ट विलियम के नाम से जानते हैं। फोर्ट विलियम आज भी है और कालांतर में इसको कलकत्ता नाम से जाना गया है। तो औरंगजेब के फरमान द्वारा निःशुल्क व्यापार करने की अनुमति फोर्ट विलियम में अंग्रेज़ों को मिल गई थी और कंपनी इसका फ़ायदा उठाना शुरू कर दी थी। तो बच्चों वहाँ पे देखिए, वास्तव में ईस्ट इंडिया कंपनी को तो व्यापार करने का छूट मिला ही था। जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो निजी व्यापारी लोग थे वो लोग अपना मतलब प्राइवेट व्यापार भी करते थे बच्चों, अपना व्यक्तिगत व्यापार भी करते थे और अधिक से अधिक पैसा कमाने का प्रयास करते थे। तो बच्चों वो जो समय था वो बंगाल के नवाब मुर्शिद कुली खान का ज़माना था। और यदि हम अंग्रेज़ों की बात करें तो उस समय जो है रॉबर्ट क्लाइव था, है ना। तो आप देख सकते हैं बच्चों युद्ध की ओर, ये आपका पेज नंबर सत्रह पे है। औरंगजेब की मृत्यु के बाद बंगाल के नवाब अपने को सशक्त बनाने में जुट गए थे। तो मैं पहले भी बता चुका हूं बच्चों कि जब औरंगजेब की मृत्यु होती है 1707 में, उसके बाद भारत के कई क्षेत्रों में स्वतंत्र नवाब बन जाते हैं, जैसे लखनऊ के नवाब, बंगाल के नवाब और बंगाल के मतलब नवाब यानी मुर्शिदाबाद के नवाब और इसके बाद हैदराबाद के नवाब, है ना। तो अंग्रेज इस समय तक अपनी स्थिति मजबूत कर चुके थे। तो ऐसी स्थिति में जो है आगे क्या हुआ उसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं मुर्शिद कुली खान के माध्यम से। बच्चों आप लोग देख सकते हैं यहाँ मुर्शिद कुली खान की तस्वीर है और मुर्शिद कुली खान जो है 1717 से लेके 1727 यानी लगभग 10-11 वर्षों तक बंगाल के नवाब रहे थे और इन्हीं के द्वारा मुर्शिदाबाद नाम का शहर बसाया गया था। ठीक है बच्चों, तो मुर्शिद कुली खान के बाद आगे चलकर क्या हुआ बच्चों, इसको भी आप समझने का प्रयास कीजिए। तो मुर्शिद कुली खान के बाद कई और नवाब हुए, जिसमें कि सुजाउद्दीन थे, उसके बाद सरफराज थे और अलीवर्दी खान थे। ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण थे 1740 से 1756 तक। लेकिन बच्चों अलीवर्दी खान जो हैं उनका कोई पुत्र नहीं था, उनकी सिर्फ तीन बेटियां थीं। इनको थोड़ा इसी बात को थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए बच्चों कि आखिर हुआ क्या था। अलीवर्दी खान का कोई पुत्र नहीं था, उनकी तीन बेटियां थीं। तीन में पहली की शादी जो है ढाका हुई थी, ढाका जो आज बांग्लादेश की राजधानी है, और उस बेटी का नाम था मेहरुनिसा बेगम, और जिसको इतिहास में कुख्यात घसीटी बेगम के नाम से जाना गया है। ये निसंतान थी और इसने सिराजुद्दौला यानी कि अपने अपना जो बहन का बेटा था उसके विरुद्ध बहुत बड़ा षड्यंत्र किया था बच्चों, है ना।
देखिए, अपने ही घर में देखिए क्या हुआ था। दूसरी बेटी जो है उसकी शादी पूर्णिया में हुई थी, जो कि बिहार में है, और तीसरी बेटी जिसका नाम अमीना बेगम था, उसकी, उसी का बेटा था सिराजुद्दौला। ठीक है, तो सिराजुद्दौला को आगे चल कर के अंग्रेज़ों ने क्या किया था, उसको एक तरह से बंगाल की नवाबी से उतार भी दिया था और इसी के समय में प्लासी की लड़ाई भी हुई थी सिराजुद्दौला के समय में। आप देखिए प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन। अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। अंग्रेज चाहते थे कि बंगाल का शासक उनके व्यापारिक हितों का ध्यान रखे, कहने का मतलब कि उनका व्यापार फले फूले, लेकिन सिराजुद्दौला के आगे अंग्रेजों का मंसूबा कायम नहीं हो पा रहा था। अंग्रेज एक तरफ नवाब के विरोधियों और शत्रुओं को शरण दे रहे थे, दूसरी तरफ वे सिराजुद्दौला के खिलाफ राजनीतिक षड्यंत्र भी कर रहे थे, है ना बच्चों। एक तरह से उसको परेशान किए हुए थे किसी की किसी न किसी रूप में कि वो नवाब ना रहे, परंतु अंग्रेजों को इसमें कामयाबी नहीं मिल रही थी। इसी बीच सिराजुद्दौला ने भी अंग्रेजों पर दबाव डालना शुरू कर दिया। उसने आदेश जारी किया कि कंपनी उसके राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप ना करे, अपनी किलेबंदी रोके तथा बकाया राजस्व का भी भुगतान करे। ऐसी परिस्थिति में अंग्रेजों और बंगाल के नवाब के बीच संघर्ष अनिवार्य हो गया। इसमें तो होगा ही बच्चों, यदि मान लीजिए कि दोनों ओर से टसल चलना शुरू हुआ। सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम की किलेबंदी को नष्ट करने का आदेश दिया, जिसे अंग्रेजों ने ठुकरा दिया। क्रोधित होकर नवाब ने मई सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में कासिम बाजार पर आक्रमण कर दिया और उसे अपने कब्जे में ले लिया। कासिम बाजार बच्चों एक कस्बा है, था और है भी। 20 जून सत्रह सौ छप्पन ईस्वी को नवाब का फोर्ट विलियम पर अधिकार हो गया, यानी कि सिराजुद्दौला की जीत हो गई। नवाब की फौज के कई अंग्रेज अफसरों को गिरफ्तार करके उनके गोदामों पर कब्जा कर लिया गया। कई अंग्रेज अफसरों ने आत्मसमर्पण कर दिया, अनेक अंग्रेज बंदी बना लिए गए। बच्चों ये बहुत बड़ी घटना है। और कलकत्ता का भार जो है मानिक चंद नाम के एक व्यापारी को सौंप दिया गया और वह मुर्शिदाबाद लौट गया। बच्चों जब इस बात की घटना अंग्रेजों को लगी तो वे बहुत क्रोधित हुए और उन लोगों ने मद्रास से अपनी फौज बुलाई। ठीक है, कहाँ से फौज बुलाई बच्चों? मद्रास से, है ना। और उसके बाद उन लोगों ने मन बना लिया कि किसी न किसी तरह से, किसी न किसी रूप में सिराजुद्दौला का जो शासन है उसको अंत करना है। तो बच्चों आप देख सकते हैं स्क्रीन पे सिराजुद्दौला बंगाल के अंतिम स्वतंत्र नवाब साबित हुए और सिर्फ 24 वर्ष की अवस्था में प्लासी की लड़ाई में ये षड्यंत्र का शिकार होकर मारे गए।
तो बच्चों, पलासी है कहाँ पर ये भी जान लीजिए। यह स्थान जो है कलकत्ता से 150 किलोमीटर उत्तर, एक नदिया नाम का जिला है, वहीं पे है। तो 23 जून सत्रह को वहाँ पे पलासी की लड़ाई हुई थी। बच्चों, कहने के लिए तो एक लड़ाई है, लेकिन ये बहुत मामूली लड़ाई थी और इसमें सिर्फ देखा जाए तो षड्यंत्र ही षड्यंत्र था। इस लड़ाई में बच्चों जो अंग्रेज़ों के साथी थे वे कौन-कौन थे? मीर जाफ़र था जो कि सिराजुद्दौला का खुद का सेनापति था। कितना बड़ा दुर्भाग्य बच्चों कि अपना सेनापति जो है अंग्रेज़ों के साथ मिला हुआ था। अपना खुद का दीवान जिसका नाम था राय दुर्लभ, वो भी अंग्रेज़ों के साथ मिला हुआ था। सिराजुद्दौला की खुद की मौसी यानी घसीटी बेगम, जिसको मेहरुनिसा बेगम कहते हैं, वो भी अंग्रेज़ों के साथ मिली हुई थी। कलकत्ता के एक व्यापारी अमीन चंद और कलकत्ता के एक बैंकर जगत सेठ भी अंग्रेज़ों के साथ मिले हुए थे। तो बच्चों, बहुत ही ख़राब स्थिति थी कहा जाए तो, और इसमें रॉबर्ट क्लाइव जो हैं उन्हें षड्यंत्रकारी थे। और एक, एक तरह से क्या हुआ बच्चों कि सिराजुद्दौला की हार जो है वो सुनिश्चित दिखाई दे रही थी। आगे हम लोग देखते हैं बच्चों कि पलासी की लड़ाई के पश्चात बंगाल के नवाब कौन हुए। तो जिस सेनापति की हम बात कर रहे हैं, सिराजुद्दौला के सेनापति, सिराजुद्दौला तो मारा जाता है, लेकिन उसका जो सेनापति है मीर जाफ़र, वो 2 जून सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के 20 अक्टूबर 1760 तक बंगाल का नवाब रहता है। लेकिन बच्चों, जो अंग्रेज़ इतने षड्यंत्रकारी थे कि मीर जाफ़र भी उसको पसंद नहीं आया। यहाँ पे आप तस्वीर में देख सकते हैं बच्चों मीर जाफ़र को, और आगे चल के मीर जाफ़र का जो दामाद था मीर कासिम, इसी मीर कासिम को जो है वो बंगाल का नवाब बना दिया गया। लेकिन बच्चों, कहते हैं ना कि जब सत्ता, सत्ता की कुर्सी जब मिल जाती है तो उस समय इंसान कोशिश ये करता है कि कैसे वो अपने लोगों की रक्षा के लिए काम करे। तो जो मीर कासिम है वो भी अंग्रेज़ों के लिए नहीं बल्कि अपने लोगों के लिए वो उसने काम करना शुरू कर दिया और अपने लोगों की रक्षा करने के लिए कर, काम करना शुरू कर दिया। तो इसी की परिणति हुई बच्चों बक्सर की लड़ाई। अब बक्सर की लड़ाई कैसे हुई उसको भी थोड़ा आप लोगों को जान लेना ज़रूरी है। जब मीर कासिम जो है वो अंग्रेज़ों का साथ नहीं देने लगा, अंग्रेज़ों की नीतियों को नहीं मानने लगा, तो वैसी स्थिति में पुनः मीर कासिम को हटा करके मीर जाफ़र को बना दिया गया बंगाल का नवाब। आप यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों की किस तरह से बहुत जल्दी जल्दी पहले तो मीर जाफ़र, फिर मीर कासिम, फिर मीर जाफ़र। ऐसा क्यों हुआ? ये अंग्रेज़ों के कारण हुआ बच्चों। तब फिर मीर, मीर कासिम कहाँ गया? मीर कासिम ने वहाँ से वो चला गया बिहार के मुंगेर नामक स्थान पे। और सच पूछिए तो जो मीर कासिम जो है उसने बंगाल की राजधानी मुंगेर शहर को ही बनाया था। आज भी आप बिहार के मुंगेर शहर में जो है बंगाल के नवाबों का बहुत सारा कुछ वहाँ किले वगैरह भी हैं, सुरंग है, वो सब हम लोग वहाँ पे देख सकते हैं। तो आगे चल कर के बच्चों बक्सर के युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार हुई, जिसमें कि मीर कासिम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला और उस समय जो दिल्ली के मुग़ल बादशाह थे शाह आलम टू, इन तीनों ने मिलकर बच्चों बक्सर जो कि बिहार में है वहाँ पे अंग्रेज़ों के साथ लोहा लिया। तो ये लड़ाई बच्चों सत्रह में हुई है। आप यहाँ स्क्रीन में देख सकते हैं बक्सर युद्ध के योद्धा संयुक्त सेना में मीर कासिम थे, शुजाउद्दौला थे और शाह आलम द्वितीय थे। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, की जो कमान है वो हेक्टर मुनरो नाम का जो commander in chief East India Company का था उसके हाथों में था। और बच्चों आप तो ये भी जानना चाहेंगे कि बक्सर युद्ध का परिणाम क्या हुआ, बक्सर के युद्ध में जीत किसकी हुई। तो बच्चों बक्सर के युद्ध में जीत जो है अंग्रेज़ों की ही हुई। मुग़ल सम्राट शाह आलम टू अंग्रेज़ों से संधि कर उनकी शरण में चला गया और लगातार परास्त होने की वजह से अवध का नवाब जो है शुजाउद्दौला को भी समर्पण करना पड़ा था। ठीक है। और बच्चों आप जानना चाहेंगे कि मीर कासिम के साथ क्या हुआ। मीर कासिम जो है वहाँ से गायब हो गया और बहुत कठिन परिस्थितियों में बच्चों मीर कासिम दिल्ली में अपने अभाव के दिनों में वो वहाँ पे मारा गया। मारा नहीं गया बच्चों, एक तरह से वो भूखों मरा, है ना। तो इसके ठीक बाद सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुई थी बच्चों। तो इलाहाबाद की संधि को थोड़ा सा देख लीजिए, इसमें क्या हुआ था। तो इलाहाबाद की संधि में दो पक्ष थे, एक तरफ तो ईस्ट इंडिया कंपनी और दूसरे तरफ शाह आलम द्वितीय। तो इसमें क्या हुआ था बच्चों, कंपनी को मुगल सम्राट ने बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी यानी कि टैक्स वसूलने का अधिकार दे दिया था। तो ये बहुत बड़ी बात है बच्चों, कहीं ना कहीं इलाहाबाद की संधि के माध्यम से अंग्रेज़ों को अधिकार मिल गया पूरी तरह से बंगाल पर शासन करने का। और उस समय का मतलब था, बंगाल का मतलब था ना सिर्फ बंगाल बल्कि बिहार और उड़ीसा भी। ठीक है बच्चों, आगे है कि कंपनी ने मुगल सम्राट को 26 लाख रुपए वार्षिक पेंशन देना स्वीकार किया। ठीक है, और युद्ध के हर्जाने के तौर पर शुजाउद्दौला को 60 लाख रुपए अंग्रेजों को चुकाना पड़ा।
तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। शुजाउद्दौला इससे काफ़ी परेशानी में पड़ा होगा। और उसके बाद है बच्चों, बंगाल के विशाल राजस्व संसाधन पर कंपनी का एकाधिकार हो गया, उसकी मोनोपोली हो गई। तो इस तरह से बच्चों आप लोगों ने देखा कि पेज नंबर 16, 17, 18, 19 यहाँ तक हम लोगों ने और कुछ 20 तक भी हम लोगों ने देख लिया इस चैप्टर को। इस चैप्टर के काफ़ी कुछ अंश हम लोगों ने आज समझने का प्रयास किया। तो निश्चय ही ये जानकारीपूर्ण वीडियो है बच्चों। इसके माध्यम से आप दूसरे चैप्टर पे अपनी पकड़ मजबूत बना सकते हैं। लेकिन स्वाभाविक है बच्चों कि आप टेक्स्ट बुक को एक दो बार ज़रूर पढ़िए ताकि आपको समझना और भी आसान हो जाए। आप बंगाल की पूरी स्थिति को समझ सकें। आप जो है अलीवर्दी खान और उसके बाद की जो परिस्थितियां हैं, किस तरह से सिराजुद्दौला बना, किन लोगों ने सिराजुद्दौला को पसंद किया, किन लोगों ने सिराजुद्दौला को पसंद नहीं किया, किन लोगों ने सिराजुद्दौला का साथ दिया और किन लोगों ने साथ नहीं दिया। तो ये सारी चीज़ें बच्चों इतिहास में एक निर्णायक दौर के रूप में जाना जाता है। तो आप भी कोशिश कीजिए बंगाल के उस दौर को बेहतर तरीके से समझने का। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और इसके बाद की जो का जो घटनाक्रम है उसको उसे मैं अगले वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।